मैं इस वीडियो में आना वालाओ कि हाओ टो फिल फॉर्म इसी नेट फॉर्म को फिल करते हो बट कुछ क्राटेरिया होते हैं पर सिंग देने पड़ते हैं क्या के टेग्रीद होगे मेरे से कम नंबर वाले को स्कुर वाले को मैं लिस्ट आगा है यह सब इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं तो सबसे पहले मैं यहां पर देखिए एक नोट्विट फुल देता हूं तो सबसे देखिए होते क्या है ना कि आपको एलिजिबिलीटी जो टेस्ट होती है आपको दो तरके शेले के होती है फर्स्ट के होती है आपके की इसी कर देता हूं सबसे पहले देखिए कि नेट के लिए क्या चाहिए आपको सबसे पहले हमको मास्टर डिगरी चाहिए या पर्सिंग भी कर सकते हैं 55 परसेंट और सो मैं इसको लॉंग कर लेता हूं आपको मैं कुछ टैपिंग करके टेवल अपको चाहिए करने वाला हूं तो इस तरह का कर देता हूं देखिए वीडियो के मैं बहुत इंबेत्रीन तरगी से बताने वाला हूं त्यक्रेह नर्मल होगे और जो मास्टर पर स्वीइंग है आप वह अल्ट देखिए जो इसमें इंट आदिता हमें जो पर श्वींग इन बार्स टैर क्या सिक्स्टी पर्सेंट आई थे कब आई थे जब नॉर्मल होते हैं पर्ट जब मर्ज हो जाती है मर्ज साइकिल हो जाएगे तो उसमें लास्ट टाइम आपको सीक्स टू टेन परसेंट देखने को मिले हैं समझें तो इस वार भी आप सेलेक्शन होने के बाद यहां पर यहां भी ठीक है तो आप फॉन फिल करोगे उसमें अगर आप नेट के लिए हो तो सिर्फ नेट देते हो क्योंकि आपकी एस प्रेक्टर नहीं होती है इस प्रेक्टर से रिगारिक में बता देता हूं कि अगर नॉर्मल जेरह वाले को प्रेक्टर नेट अप्लाइक करते हैं बट जो मतलब दोनों के लिए वह बोथ नेट जेरह के लिए अपलाइक करोगे ठीक है इनके बाद मैं चलता हूं क्रेटेरिया सेम के फॉन करोगे एक्जाम दोगे टॉप 6 परसेंट जितने लोग आते हैं नेट के लिए सेलक्षन हो में चीज़ है जो हम लोग के लिए वीडियो में आए और आप लोग देख भी रहोगे एनफोबसी एनफेसी मैं यह क्या होते हैं सबको बहुत सब्सक्राइब को यह कंफ्यूजन हो तो देखें यह तीनों के लिए क्रेक्टिरिया क्या होना चाहिए सबसे पहले कि आप सेम फॉल फिरम होते देखें है फॉर्म फिल्स सेम इज़े एडिसी ठीक है फर्स्टिंग सेकेंड तेंग कि जो फर्स्विंग है बेल्डन है वेलकम करता हूं फर्सविंग पीएजडी और एमफिल या एमटेट ठीक है आपको यह इलिजिवल होगे फॉर्म के लिए सेलेक्शन नहीं है आप लोग ऐसा माद सुचेए कि हम लोग सेलेक्शन नहीं होंगे होंगे नन फॉर्सेंग आल्सो तो चैंस पर सेलेक्शन ठीक है कि ठीक है और क्या होते हैं कि आपको केटेग्री मेंशन करने होंगे देखिए तो सबसे पहले जो एना फोबी सी हैं वह भी सी मेंशन करेंगे और जो भी मैंट में आते हों कि होंगे वह कर देंगे मैंट वाले माइन रोटी देदेंगे मैंट के अंदर मुचलिम सीख पर्शन सब आती हैं अपने हिसाब से देंगे और इनके क्या होते हैं ना कि सेकेंड फेक्टर क्या देखिए मेंडेटरी आपको जब करोगे तो बोथ नेट एंड जेरेफ देने हो मतलब मतलब कि नेट कॉलिफाइड नेट कौलिफाइड और नियर आवाउट मांक्स में नीचे रख देता हूं मांक्स ठीक है कट ओफ और क्या बोलेजिए परसेंटाइप ठीक है यह आपको क्या होंगे नियर अबाउट क्या होने चाहिए जेरेफ होंगे जेरेफ के जितने कर्ट फाएंगे वह में जेरफ पर भी आऊंगा इडेवली एस पर भी आऊंगा चाहिए इसके बाद देख लेते हैं यह होगे सबसे बनी बात है कि इन में जब वो होते हैं करल्बाटेरिया होते हैं अगर सबसे पहले में एडेवल्यख देख लेता उनके बाद इडेव्यए स्वात होती है जो पीकर सेक्शन के लिए होती है जेरे लोम जो जो बिलोंग करते हैं में मतलब कि जेनरल में बट उनके जो फैमिली इंकम है कि फैमिली इंकम नोट मोर देन शीक्स लाट और भी जो होती है जैसे कि लैंड योर प्रसनल जो लैंड है जमीन है आपकी जो नोट मोर देन एट हैंडे टूवण ठोजेंड आश्कुराइर फीट नहीं होना चाहिए इसके हिसाब से आप बना सकते और करम में तो बलोक में जाके बना सकते हैं इसमें आपको भी महला होगा है को भी जेनरल जो आते हैं वो जेनरल के लिए ये डवलुए से आप उच्छे होने वाले होत कैटेगरी की जैसे एन फेसीह हैं और एन फेसीह हैं इनलों के लिए यहाँ पर नोट मोर देन एट लेक हैं एट लेक हैं ठीक है अभी तक मैं एन इनको जानता है मैं डिकलिए साथ में भी कोई भी नहीं है डिसकाउंट आती नहीं है में भी पता नहीं EWS होगे और फॉर्म फिल्ट से हम होगे ठीक है ऐसा नहीं कि EWS भी सेम फॉर्म है सबके लिए one form होते हैं आपको वहीं कटेगरी बाइट किया जाता है तो आप देखे लेते हैं हम लोग जिया रहे जिया रहे होते हैं न टॉप र होता न कि नेट और जैरेफ जब दोनों के लिए सेम फॉर्म फिल होगी फॉर्म नेट एंड जैरेफ और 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 अनादर अधर और फेलोशी का स्पेलिंग आ ला थे यह आप लोग देखने जागे ठीक है सेकेंड चीज कि जैसे कि आप क्वालिफाइड नेट से एट ट हूँन्स इस ुट टेन है शेंत है परसेंट भाएएरी करते हैं ठीक है मतलब अन्तर डिफेरेंस होते हैं डिफेरेंसेद होते हैं कट के लिए यह प्लिया जाते हैं है paper लीफ потр 싫़ होते हैं और आर आपको शेम जो होंगे ना यह के लिए आपको अप्लाइब करने परेंगे बोथ नेटेंट जैरेफ के लिए तो जैरेफ का टॉप जो होंगे उनके हिसाफ से जैरेफ लिया जागा और उनके नीचे से देखिए लेकिन जब यह मर्ज होते हैं इस वर तो आपको वान परसेंट रिजल्ट आते हैं ठीक है अपील गी थी कि सार 12 परसेंट अपील देखिए हाई कोट में बट यह इसको नहीं हुए मतलब नहीं मानेगे वह अपनी इसाफ से देंगे बट इतना आए थे अगर में भी मर्ज होते हैं तो जो केस चल रहा था वह चल रहा था कि सार 12 परसेंट और 2 परसेंट जैरेफ कर जाना चाहिए लेकिन इसा नहीं है वह अपनी साफ से खारीच कर दिया गया 6-10 परसेंट के बीच में वह आया है नेट का रिजल्ट आये थे हर एक सब्जेट का जिससे के लिए और 1.5 बॉल ले जिए जेरेफ के लिए भी आई थे और यह प्रोसेस के लिए से होना चाहिए ठीक है एक जो मेन फ्यक्टर है डिफिरेंसेज है वह यहां पर है मैं आपको वह करना चाहता हूं बताना चाहता हूं ठीक है चलिए देखिए कि अगर जैसे होते क्या है ना कि टोटल यहां समय चलता हूं कि एन फोवेसी एन फैसी और मैं के लिए टोटल जो सीट है वह है 1000 इस कल्टू एजी सी और पलस सी एस यह किन के लिए है एन फोवेसी एन फैसे और मैंट के लिए यह जो सीट है वो क्या है यह वाइज तो आप देखिए एजी सी अगर मर्ज है तो कितना है इनके लिए इन वे से वान फोजन में सेवेन फिफ्टी पोर सिर्फ किन के लिए है एजी सी के लिए ठीक है और टूफिप्टी है तूफिफ्टी सीट है और फोर ऐसी एसर के लिए ठीक है एन फोबी सीका लाग नफ के अलग महन का अलग कि बट अगर वह एर वाइज ना एक्जाम होके टू एक्जाम इन एर होते हैं तो उस कंडिशन में ओनली थीरी ट्वंटी फाइब सब के लिए फोर में एक होते हैं मैं रिपीट कर देता है लिए टेस्ट के लिए दो टेस्ट होते हैं देखिए अगर पर सिंग मैंस्टर है 55 परसेंट तो भी कर सकते हैं सिक्स परचाहिएंगे मर्ज में सिक्टी नानिक चाहिए सब्सक्राइब करते हैं तो उनको सलेट किया गया यह नहीं सब्सक्राइब करने के लिए टाम पर सिंग नहीं हो तो आपको जर्फ की तरह 30 साल के लिए दिया जाता कुछ लोग दो साल ही बोलते हैं लेकिन दिया जाता है सीट का बात में वह रावन फोबिसी एन फेसी में अगर यह वाइज है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं और वह उनका भी जर्फ और नेट वहां से मिल सकते हैं यहां से टू यह सब्सक्राइब करने साटेफिन हो जाते हैं आप्टर टू ययर्स ऐज जारेब कानवार्ट इंटू एच और से सिक्वीयर में वह थो हैं तो इसतरा काको डीटेल आपको मिलते जाते हैं इनकी मिलती है सबको स्टार्टिंग विर्ट टू एर्स थर्टी वान के पलस चारे पलस चार्जा मिलती है और यह एक्वल भी आपको किसको जैरेफ मिलेंगे एन फबीसी मैं और एन फैसी सबको मिलते हैं इन दा आप्टर टू एर्स फोर एसरेफ के लिए यह एसरेफ में एसरेफ में यह कितने हो जाते हैं 35 के हो जाते हैं ठीक है पलस एच्यारे पलस अंटिजिंसी बोल सकते हैं इस तरह का आप यह तो पूरे में इस वीडियो में आपको डिटेल बदानेंगे ट्राय क्या हूं अब देख लेते हैं वन वाइन के अप्लाय के से कड़ा होते हैं आपको स्पॉन पर आना है आपके स्टार्ट होगे बीस मे इचेशन आपको कर दीज कर दीगा यह यहां पर आने के बादो नीचे अपको डिटेल परने का इज़े क्बाद प्रसुट जाओंगे यहां सब्सक्राइब परवान पासफ़ोर्टेवर्टी इन्देंगे सम्पिट करोगे रिच्टेशन हो जाहां प्रगए पर में आपके करते हैं आप एक्जाम देजी अपने करते हैं नहीं तो ठीक है उसके बाद प्रिपेर स्टार्ट कर दीजिए और आपको सब कुछ लिया जाता है खुद इसके आपको निश्ट निकाल के देते हैं कोई अलग से जाने जरूत नहीं है फूल डिटेल रिजल्ट आपको यहां प बता देता हूं कि ज्यादा दिन नहीं लेने वाली कोई क्रेक्शन विंडो आफ्टर ट्वंटी को ट्वंटी वंटी ट्वंटी थरी ओपन कर दिया तो बिदिन जून तक में अगर लेट हो तो मैं जुलाइफ फर्श्ट विक तक एक्जाम होने की पर्समलेटी नाइन्टी